माहराश्ट में 20 नमंबर को होने वाले विदानसवाज उनाव से पहले राज्स्तान के मुखेमंत्री भघललाल शर्मा प्रवासी राजस्थानी को साधने में जुटे हुए हैं सीम भजलाल ले माहराश्ट में राजस्तान के प्रवासीयों के कारिडरम में शर्कत की सियम भजला ने कहा कि महराश्व में महायूती बहुमत के साथ सरकार बनाएगी मैं हजारों किलो मीटर आया हूँ लेकिन मुझे ये एसासी नहीं हो रहा है कि मैं महराश्ट में हूँ मुझे लग रहा है कि मैं राजस्तान में ही हूँ क्योंकि आपने जो यहां किसी ने सौ साल किसी ने डेड़ सो साल दो साल तीन सो साल पहले आकर के हमारे उन बुजर्गों ने हमारे पूरवजों ने जो मेनत और इमानदारी से समर पढ़ भाव से जो काम किया है सबसे पहले तो मैं आप सभी को दिल की घहराईयों से उसके लिए मैं बहुत बहुत धन्वाद और साधुबाद देना चाहता हूँ क्योंकि आपके मन में जिस कल्पना थी और वो राजिस्थान की मिट्टी की खुस्वू थी क्योंकि राजिस्थान एक ऐसी भूमी है जो महाराष्ट और राजिस्थान का बहुत घहरा सम्मंध है क्योंकि इदर महाराष्ट के अंदर सत्रपदी सिवाजी महाराच और राजिस्थान के अंदर महाराणा प्रताफ जिनका जो सम्मंध है देश के स्वावमान और सम्मान को ले करके वो दुनिया में आपको कहीं नहीं मिलेगा और वो राजिस्थान की खुस्वू जोकि वो शक्ति की धरति है भक्ति की धरति है महाराणा प्रताब की धरती है महाराजा सूरजमल की धरती है आग की प्रित्मूरती पन्या धाय की धरती है भक्ति की मूरती मीरा बाई की धरती है और परियावरं के लिए अपने को समर्पित करने वाली मामरता देवी की धरती है मुझे पता है कि आप जिस विचार से जिस मिट्टी से निकल कर गए कि आप आए हैं मैं कहना चाहता हूँ कि आपने वो राजिस्तान की खुश्वो दुनिया में फैलाने का काम किया है इसलिए भी मैं आपको सभी को धन्वाद देना चाहता हूँ बाबा सिद्गी मर्टर केस में बड़ी गिरफ्तारी हुई है अकोला से सल्वाद देना